परिवहन के पारमपरिक साधन जैसे सलक मार या रेल मार्ग कहीं न कहीं परियावरण को हानी पहुँचाते हैं और माननीय प्रधानमंत्री महोदय ने सदैव परियावरन की दिश्ट से संतुलित विकास को ही प्राथबिक्ता दी है और इस दिशा में जल मार्ग को उप्योगी पाया है माननीय प्रधानमंत्री महोदय से अनुरोध है कि कृपया बटन दबाकर आसाम के पांडू के शिप रिपेर सेंटर तथा पांडू टर्मिनल को राष्ट्री राजमार्ग 27 से जोडने वाली एलिवेटेड रोड का शिलान्यास तथा गुवहाटी में स्थित मैरिटाइम इस् प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी की एक्ट इस्ट पॉलिसी में पूर्वोत्तर राज्यों की एहम भूमिका है हमने पूर्वोत्तर के लिए एक्ट इसका संकल्प लिया है यहाँ विकास की टुरिजम की इतनी संभावना है नौर्थ इसकी इन संभावना उपर अब काम हो रहा है उर्वोत्तर अब भारत के विकास का गेटवे बन रहा है ब्रह्मपुत्र और बराक नदी पर विक्सित किये गए राष्ट्रिय जलमार्ग तो एवं सोला है इस परिकल्पना की महफपून कणी है ब्रह्मपुत्र नदी के दक्षणी तठपर बसे गवाहाठी के पास पांडू में एक मल्टी मोडल टर्विनल का निर्वान किया गया है पूर्वोत्तर भारत में जहाजों की मरमत एवं रखरखाव के लिए कोई आधुनिक सुविधा नहीं है जहाजों को मरमत के लिए कोलकता ले जाना पड़ता है जो काफी खर्चीला है इस कमी को दूर करने के लिए गोवाहाठी के निकट पांडू में जहाजों के मरमत के लिए एक ड्राइ डॉक की स्थापना की जा रही है अब इस पूरे क्षेत्र में जहाज मरम्मत का काम भी होने लगेगा जो आर्थिक बचत के साथ ही साथ रोजगार का भी सुरेजिन करेगा माननिय प्रधानमंत्री ने आज इस जहाज मरम्मत स्थल का शिला न्यास किया इस परियोजना की कुल लागत 208 करोड रुपए है साथ ही पांडू टर्मिनल में एक एलिवेटेड रोड का निर्मान किया जाना है इसके निर्मान में 180 करोड की लागत आएगी इस एलिवेटेड रोड के बन जाने से पीएम गती शक्ती के अंदरगत पांडू मल्टी मोर्डल टर्मिनल और नैशनल हाईवे सीधे जुड़ जाएंगे जिस से निर्वाद माल धुलाई संभव होगा और आवजाही को गती मिलेगी माननिया प्रधान मंत्री ने आज इस एलिवेटेड रोड का शिला नियास किया भारत में कई जलमार्कों के दिकास होने से फ्रशिक्षत पेशेवरों की आवश्यक्ता होने लगी इसकी पूर्ती करने के लिए IWAI द्वारा असम एबं त्रिपुरा सरकार के साथ मिलकर स्किल डिवेलप्मेंट संथान में ट्रेनिंग सेंटर खोले गए है गुवाहाटी में स्थापित किये गए स्किल डिवेलप्मेंट इंस्टिट्यूट में खास तोर पर पूर्बोत्तर के चात्रों को प्रशिक्षित किया जाएगा जो ना सिर्फ इस सेक्टर की आवश्यक्ता को पूरा करेगा अभी तो उनके लिए रोजगार भी सुनिश्चित करेगा माननिय प्रधान मंत्री ने आज गुवाहाटी में बने मैरिटाइम स्किल डिवेलप्मेंट इंस्टिट्यूट का उधगाटन किया राश्ट्रिय जलमार्ग दो मिस्थित धोगरी जोगी घोपा तेजपुर सिलगाट निमाती और डिवरूगर में फ्लोटिंग टर्मिनल बनाए गए हैं माजूली दूइप में आबजाही के लिए रो रो और रो पैक्स की सुविधा शुरू की गई है इसके अलाबा बोगी बील में एक स्थाई कॉंक्रीट टर्मिनल की स्थापना की जा रही है जो हर मौसम में माल ढुलाई और यात्री परिवहन को सुनिश्चित करेगा इसी तरह राष्ट्रिय जलमार्ग सोला पर बांगलादेश सीमा से लगे करीम गंज को ट्रांस शिप्मेंट हब के रूप में विक्सित किया जा रहा है पूर्वोत्र के सभी राज्य इस परिकल्पना की महत्वपूर्ण कड़ी है इसी के आधार पर प्रधान मंत्री जी ने भारत बांगलादेश प्रोटकॉल रूट के विकास की अवधारना की है जो राष्ट्रिय जलमार्ग दू और सोलह के माध्यम सी संपूर्ण पूर्वोत्र राज्यों को देश के प्रमुक बंदरगाहूं और बड़ी शहरों से जोड़ने में सभल रही है उत्तर पूर्वी भारत में जलमार्गों के विकास से सामाजिक और आर्थिक परित्रिश्य में भारी बदलाव आया है जो समग्द्र विकास का द्वार खोलने के साथ ही सा रूजगार के नए अवसर उपलब्ध कराने में सभल रही है